बाबर आजम की कप्तानी में पाकिस्तान का 2023 वर्ल्ड कप में प्रदर्शन खराब रहा था। टीम नौ में से केवल चार मैच जीतकर ही टूर्नामेंट से बाहर हो गई थी। खराब प्रदर्शन के बाद पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड ने पूरी सिलेक्शन कमेटी को बर्खास्त कर दिया था। गेंदबाजी कोच मोर्न मोर्कल इस्तीफा दे चुके हैं। अब खबर आ रही है कि PCB ने बाबर आजम से कप्तानी छीन ली है। उनकी जगह दो खिलाड़ियों को जिम्मेदारी मिल सकती है। जल्दी इसका ऐलान हो सकता है। शाहीन अफरीदी को टी का तो शान मसूद को टेस्ट टीम का कप्तान बनाया जा सकता है। पाकिस्तान को अगले एक साल तक कोई वनडे नहीं खेलना है। अगले साल जून में होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को लेकर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अभी से तैयारी में जुटा हुआ है। जियो न्यूज़ की खबर के अनुसार PCB के चेयरमैन जका अशरफ ने मंगलवार को पूर्व कप्तान यूनिस खान और मोहम्मद हफीज सहित कई खिलाड़ियों से मुलाकात की। इसके बाद बाबर आजम को कप्तानी से हटाने का फैसला लिया गया। बाबर कल यानी 16 नवंबर को जका अशरफ से मुलाकात करने वाले हैं। इसके बाद नए कप्तान का ऐलान हो सकता है। मालूम हो कि वर्ल्ड कप में पाकिस्तान टीम को अफगानिस्तान तक से हार मिली। यह टीम के लिए एक बड़ा झटका रहा। पिछले दिनों खबर आई थी कि बाबर खुद कप्तानी से इस्तीफा देना चाहते हैं। रिपोर्ट के अनुसार बाबर आजम यदि कप्तानी से इस्तीफा नहीं देते हैं तो उन्हें बर्खास्त तक किया जा सकता है। पाकिस्तान सुपर लीग में बतौर कप्तान लगातार दो बार टीम को चैंपियन बनाने वाले शाहीन अफरीदी को पहले ही कप्तान बनाए जाने की बात हो रही है। वे पूर्व कप्तान shahid afridi के दामाद है। इस वर्ल्ड कप से पहले एशिया कप 2023 में भी पाकिस्तान का प्रदर्शन निराशाजनक रहा था। टीम सुपर चार राउंड से ही बाहर हो चुकी थी। उसे भारत के अलावा श्रीलंका तक से एशिया कप में हार मिली थी।